हर रोज nifty intraday strategy देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और उसके बाद हमारा वीडियो सबसे पहले देखने के लिए इस बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलिए। Good morning friends, welcome to W W dot trading fab dot in. आज सेवेंथ में है दो हज़ार अठारह मंडे, हफ्ते का पहला ट्रेडिंग सेशन है, तो नया वीक है। nifty analysis शुरू करने से पहले एक बार ग्लोबल मार्केट के हालत पर नज़र डालेंगे, फिर nifty analysis शुरू करेंगे। डाउ जोन्स, नास्डैक फ्राइडे को हरे निशान में बंद हुए। डाउ जोन्स में करीब करीब तीन सौ पॉइंट तीन सौ पॉइंट का उछाल देखने को मिला। यूरोपियन मार्केट भी हरे निशान में बंद हुए। और जब आज एशियाई मार्केट ओपन हुए हैं, निक्केई जापानीज मार्केट में थोड़ा सा दबाव देखने को मिल रहा है। चाइना मार्केट भी अच्छा खासा हरे निशान में ट्रेड कर रहा है, सैंतीस पॉइंट का उछाल देखने को मिल रहा है। और एस जी एक्स nifty अभी करीब अठारह पॉइंट के उछाल के साथ ट्रेड हो रहा है। तो ग्लोबल मार्केट में थोड़ा सा मिला जुला कारोबार चल रहा है। हालांकि यू एस और चाइना के बीच में जो ट्रेड टॉक चल रहा था वो ख़त्म हो चुका है और यू एस के यहाँ से बयान आया है कि बातचीत तो काफ़ी अच्छी हुई, लेकिन जो मेन मुद्दे थे वो अभी भी पेंडिंग है। और चाइना के यहाँ से ऐसा बयान आया है कि काफ़ी अच्छी चर्चा हुई और काफ़ी अच्छा आउटकम आया है। और ये हुआ यू एस और चाइना के बीच में। और यू एस और नॉर्थ कोरिया के बीच में भी अभी दोनों देशों के प्रेसिडेंट एक दूसरे को मिलने वाले हैं, तो उम्मीद हो सकती है कि जो वॉर का एनवायरनमेंट बन रहा था नॉर्थ कोरिया और यू एस के बीच में, वो भी अभी ख़त्म हो जाएगा। तो ओवरऑल ग्लोबल जो भी एनवायरनमेंट है वो थोड़ा सा पॉजिटिव अभी नज़र आता हो आ रहा है। और इसका अभी nifty इंडियन मार्केट पे क्या असर होगा तो ये देखते हैं। आज का intraday strategy बनाते हैं। ये है nifty का चार्ट। पहला सबसे पहले देखेंगे वीकली चार्ट। वीकली चार्ट में जैसे फ्राइडे को कहा था कि यहाँ पर एक शूटिंग स्टार बन सकता है, इन्वर्टेड हैमर बन सकता है। इन्वर्टेड हैमर लेकिन आता है डाउन ट्रेंड में, ये ऊपर आया है, अप ट्रेंड में आया है, शूटिंग स्टार हो सकता है ये, लेकिन देखना पड़ेगा कि अगर इस वीक इस वीक अगर nifty ये लो ब्रेक करता है दस हज़ार छः सौ एक का, तो nifty नीचे ट्वेंटी ई एम ए को टच कर सकता है, जो कि फर्स्ट सपोर्ट है एज पर वीकली चार्ट। ठीक है, तो अभी भी मैकडी जो कि सपोर्टिव इंडिकेटर है, मोमेंटम इंडिकेटर है, वो अभी भी पॉजिटिव सेंटिमेंट्स नहीं दिखा रहा है। तो वीकली चार्ट में अभी फ़िलहाल थोड़ा करेक्शन आने की संभावना हमें दिखाई दे रही है। Weekly chart, as per weekly chart की मैं बात कर रहा हूँ। ये था वीकली चार्ट। अभी डेली चार्ट में देखेंगे। डेली चार्ट में अगर candlestick pattern देखें आप तो ये three black crow candlestick pattern बना हुआ है, lower high lower low pattern भी बना हुआ है, जो कि एक बियरिश साइन है। ये आप देख सकते हैं। ये मैं बार चार्ट में कन्वर्ट कर देता हूँ ताकि आपको लोअर हाई और लोअर लो समझ में आए। आप देख रहे हैं इस ये लो से ये लो है, इस लो से कम ये लो है, और लोअर हाई भी भाई इस हाई से ये हाई कम है, इस हाई का ये हाई उससे भी कम है। तो ये लोअर हाई लोअर लो का पैटर्न बना रहा है, तो ये बियरिश साइन है। लेकिन अभी जो कि हम यहाँ से एक करेक्शन देख रहे हैं, तो मैं यहाँ पर अगर फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ कर देता हूँ। एज पर फिबोनाची रिट्रेसमेंट हमारा फर्स्ट जो कि साउथ टुवर्ड साउथ हमारा फर्स्ट टारगेट सपोर्ट बन रहा है दस हज़ार पाँच सौ अट्ठासी, और जो next as per Fibonacci thirty eight point two percent का दस हज़ार चार सौ छियासठ, और दस हज़ार चार सौ छियासठ के आसपास ही फिफ्टी ई एम ए आ रहा है, तो कंबाइंड सपोर्ट है। तो यहाँ पर एक एज पर डेली चार्ट यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट दिख रहा है फिफ्टी ई एम ए के आसपास, जो कि दस हज़ार चार सौ सत्तर दस हज़ार चार सौ साठ के आसपास है। और उससे पहले ट्वेंटी ई एम ए का सपोर्ट है जो कि दस हज़ार पाँच सौ पचास के आसपास है। दस हज़ार पाँच सौ पचपन पकड़ लेते हैं, दस हज़ार पाँच सौ पचास, दस हज़ार पाँच सौ साठ। ये है as per daily chart. Three black crows candlestick pattern बना हुआ है। हो सकता है nifty यहाँ से और भी नीचे की गिरावट हमें दिखाई दे। हो सकता है nifty तीन सेशन कंटिन्यूस गिरने के बाद थोड़ा सा यहाँ पे एक रिकवरी दिखाई दे आज, क्योंकि ग्लोबल मार्केट में भी थोड़ा सा अच्छा पॉजिटिव संकेत है। तो यानी कि अगर आपको ट्रेड करना है तो अभी भी शॉर्ट का पोजीशन अगर आपको ट्रेड करने मिलता है तो ट्रेड कीजिए, क्योंकि ट्रेंड और सिग्नल अभी फ़िलहाल बियरिश दिख रहा है। मार्केट ओपन हो चुका है, नौ बजकर पंद्रह मिनट हो चुके हैं। दस हज़ार छः सौ पचास के आसपास मार्केट ओपन हो चुका है। हम लोग देख रहे थे कि अमेरिकी बाज़ार भी गहरे निशान में बंद हुआ है, यूरोपियन मार्केट भी हरे निशान में बंद हुआ है। तो यहाँ पर भी थोड़ा सा एक अच्छा पॉजिटिव एनवायरनमेंट बन रहा है। थोड़ा सा ऊपर ओपन हुआ है nifty दस हज़ार पाँच सौ छः सौ पचास के आसपास, लेकिन अभी फ़िलहाल हम लॉन्ग पोजीशन नहीं बना सकते। एज पर डेली चार्ट अगर दस हज़ार सात सौ पचासी के ऊपर अगर nifty चला जाता है तो हमें अभी लॉन्ग पोजीशन बनानी चाहिए। लेकिन इस वक्त कोई अगर शॉर्ट पोजीशन अगर हमें मिलता है ट्रेड करने के लिए तो उस लिहाज से हमें देखना चाहिए, क्योंकि ट्रेंड और सिग्नल सब कुछ बियरिश दिखा रहा है। तो आइए intraday strategy बनाते हैं जल्दी से। उसके लिए आवरली चार्ट पे जाते हैं, थर्टी डेज सिक्सटी मिनट का चार्ट है। nifty दस हज़ार छः सौ पचास के आसपास ओपन हुआ है। अगर nifty को आपको आज बाय करना है तो कल का हाई अगर तोड़ना बहुत ज़रूरी है। कल का मीन्स फ्राइडे का जो हाई बना था वो ब्रेक करना बहुत ज़रूरी है। पहला ऊपर में रेजिस्टेंस तो ट्वेंटी ई एम ए का है दस हज़ार छः सौ पचहत्तर के आसपास, ten thousand six hundred and seventy five, तो ये फर्स्ट सपोर्ट है, उसके सॉरी रेजिस्टेंस है, बाद में ये रेजिस्टेंस है। अगर nifty फिफ्टीन मिनट के चार्ट में ट्वेंटी ई एम ए के ऊपर चला जाता है और कंसिस्टेंट मतलब टेन टू फिफ्टीन मिनट के चार्ट में अगर nifty सर्वाइव करता है ट्वेंटी ई एम ए के ऊपर तो फर्स्ट टारगेट हमारा होगा दस हज़ार छः सौ अठहत्तर, दस हज़ार छः सौ अठहत्तर और उसके बाद में सेकेंड टारगेट होगा हमारा दस हज़ार दस हज़ार छः सौ पचानवे, ten thousand six hundred and ninety five, जो कि यहाँ पर है। ठीक है, ये ये है। अगर फिफ्टीन मिनट के चार्ट पे fifty twenty E M A के इस ट्वेंटी ई एम ए, ये जो आप पिंक लाइन दिख रहे हैं वो ट्वेंटी ई एम ए है। अगर उसके ऊपर फिफ्टीन मिनट के चार्ट पे अगर क्लोज होता है और सर्वाइव करता है टेन पाँच मिनट के चार्ट में तो आप बाय करें और फर्स्ट टारगेट रखें दस हज़ार छः सौ अठहत्तर, सेकेंड टारगेट रखें दस हज़ार छः सौ पचानवे। और अगर शॉर्ट करना है nifty अगर शॉर्ट करना है तो उसको कल का मीन्स फ्राइडे का लो ब्रेक करना बहुत ज़रूरी है। लोअर लो अगर बनता है, अगर फ्राइडे का लो अगर ब्रेक करता है और सस्टेन करता है उसके नीचे, लेकिन अगर उसके नीचे सस्टेन करना है तो उसके तुरंत बाद, कल के लो के तुरंत बाद हंड्रेड ई एम ए, आज पर आवरली चार्ट, मैं आवरली चार्ट की बात कर रहा हूँ intraday strategy के लिए, हंड्रेड ई एम ए का सपोर्ट आ रहा है वहाँ पे, जो कि दस जो कि दस हज़ार पाँच सौ नब्बे के आसपास है। तो अगर आपको यहाँ पर एक सपोर्ट अगर मिलता है यहाँ पर तो nifty फिर से एक बाउंस बैक दिखा सकता है। अगर वो सपोर्ट ब्रेक करता है तो उसके तुरंत बाद एस वन यानी पिवट पॉइंट का एस वन का सपोर्ट लेवल है जो कि दस हज़ार पाँच सौ उनासी के पास है। तो आज ट्रेड तो फिलहाल अगर आज ट्रेड आपको चाहिए तो ऊपर में पंद्रह मिनट के चार्ट में अगर Nifty twenty E M A के ऊपर as per hourly chart twenty E M A के ऊपर सर्वाइव करता है, सस्टेन करता है तो बाय कीजिए और फर्स्ट टारगेट रखिए दस हज़ार छः सौ अठहत्तर, सेकेंड टारगेट रखिए दस हज़ार छः सौ पचानवे। और फिफ्टीन मिनट के चार्ट में अगर फिफ्टी ई एम ए अगर ब्रेक होता है, फिफ्टी ई एम ए अगर ब्रेक होता है तो फर्स्ट टारगेट रखिए फ्राइडे का लो दस हज़ार छः सौ, ठीक है, और सेकेंड टारगेट रखिए दस हज़ार पाँच सौ नब्बे। लिख लीजिए, नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है। तो ये आज का स्ट्रेटेजी रहेगा। ज़्यादा आपको ट्रेड करने का मतलब ज़्यादा ट्रेड करने के लिए पॉइंट्स नहीं मिलेंगे, छोटे पॉइंट दस बीस पॉइंट मिलेंगे तो भी आप अच्छा सा प्रॉफिट कमा सकते हो। तो आज के लिए ये intraday strategy रहेगी, ठीक है। सो अभी के लिए सिर्फ इतना ही। Bye bye and happy.